हेलो, मैं Preeti easy to cook से आज मैं आपको कढ़ाई वाला हलवाई जैसा दूध, वो भी बहुत ही स्पेशल तरीके से पानी की सहायता से हम किस तरीके से बना सकते हैं वो बताऊंगी। बहुत ही बढ़िया और बहुत ही आसान रेसिपी है ये। इसके लिए मैंने एक लोहे की कढ़ाई ली है। कढ़ाई हमारी हैवी होनी चाहिए, उसको गैस पर रख दिया है। अब उसमें हम एक लीटर फुल क्रीम मिल्क दूध डालेंगे। गैस हमारी फुल गैस पर ही है क्योंकि हमको दूध में उबाल लेना है। साथ ही अब इसमें हम आधा लीटर पानी डालेंगे, यानी एक लीटर दूध और आधा लीटर पानी उसमें हम डाल देंगे। एक उबाल आने के बाद हम गैस को एकदम स्लो गैस पर कर देंगे और स्लो गैस पर कम से कम हम इसको आधा घंटा पकाना है, क्योंकि दूध को हमें बहुत धीमी धीमी गैस पर पकाना है। देखिए करीब आधा घंटा हो चुका है। इस तरीके से आपको दूध दिख रहा है, क्योंकि इसमें जितना आप पकाएंगे उतना ही बढ़िया लगेगी, लेकिन हमें इस तरीके से पकाना है कि ऐसा ना हो कि पकते पकते दूध का खोआ ही बन जाए। इसीलिए ताकि इसका खोआ ना बने, इसलिए इसमें ये स्पेशल ट्रिक होती है, हम इसमें पानी ऐड करते जाते हैं, उसको धीमी धीमे गैस पर पकाते हैं। अब इसमें हम दोबारा से आधा लीटर पानी डाल देंगे, यानी करीब आप ये समझिए एक लीटर दूध में एक लीटर पानी आराम से डल जाता है। उससे क्या है, इसकी दूध की क्वांटिटी उतनी ही बनी रहती है, यानी एक लीटर दूध को हम पकाएंगे तो पकने के बाद भी वो एक लीटर ही रहेगा, क्योंकि पानी उसमें ऐड हो जाता है। क्योंकि इसको हमें बहुत गाढ़ा नहीं करना है, लेकिन इसमें जो खुशबू आती है पकने के बाद, आप देख रहे हैं इसका कलर भी एकदम से चेंज होने लगा है। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। चीनी अपने टेस्ट के अनुसार डालेंगे। बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, क्योंकि कढ़ाई हमारी हैवी तो बहुत ज़्यादा चलाना नहीं पड़ता है। देखिए कितनी बढ़िया दूध हमारा पक रहा है, एकदम कलर भी चेंज हो रहा है और साइड में इसमें मलाई भी आती जाती है, उसको साइड में ले लेते हैं हम। अब इसमें इलायची पाउडर डालेंगे। इलायची पाउडर कैसे तैयार कर सकते हैं वो भी आप मेरी लास्ट वीडियो में देख सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। साथ ही अब इसमें हम थोड़े से पिस्ता डालेंगे, थोड़ी सी चिरौंजी डालेंगे और थोड़े से बादाम कटे हुए डालेंगे। तो बहुत ही बढ़िया मेवा का एकदम टेस्टी दूध बनता है। इसको गरम-गरम कुल्हड़ में सर्व कीजिए। श्राद्ध में स्पेशली बनाया जाता है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, लाइक करो और मेरे चैनल को सब्सक्राइब।